हेलो स्टूडेंट, आज हम करेंगे आपकी क्लास ट्वेल्व का chapter one relation and function. इसकी मिसलिनियस एक्सरसाइज के थर्टीन टू नाइनटीन क्वेश्चन करेंगे हम। तो हम थर्टीन क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। देखो इसके अंदर आपको क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, given a non empty set X. Non empty यानी एक्स में कुछ ना कुछ एलिमेंट है, नॉन एम्प्टी है। इसके अंदर एक बाइनरी ऑपरेशन, देखो यहाँ पे तो हमेशा कार्टेशियन प्रोडक्ट होता है, P X into P X से कहाँ जा रहा है, पी एक्स पर। बी डिफाइंड एज, कैसे डिफाइन किया है देखो, binary A binary B is equal to हमें क्या दिया है, A minus B union B minus A. ये हमें दिया हुआ है फॉर एवरी ए बी कहाँ से जा रहा है, पावर सेट, पी एक्स मतलब पावर सेट। अब हमें क्या शो करना है कि एम्प्टी सेट फाई, हमें शो ये करना है कि empty set phi is the identity of for the operation, यानी ये जो ऑपरेशन आपको गिवन है इसके लिए आइडेंटिटी एलिमेंट क्या होगा, हमारा फाई होगा। और फिर ये कहा है and all the element of A, A के अंदर जितने भी एलिमेंट होंगे कहाँ से, पी एक्स के, पी एक्स के जितने भी एलिमेंट ए हैं वो क्या है, इन्वर्टेबल हैं with A inverse is equal to A, यानी कि वो खुद का आ, से ही इन्वर्स हैं, हर एलिमेंट जो है खुद का ही इन्वर्स है। ठीक है, तो ये हमें शो करना है। तो हमने पहले जो हमें गिवन है ऑपरेशन लिख लिया फाई, क्या लिख लिया हमने, binary P X to P X से कहाँ गया, पी एक्स पर गया। तो अब हमें क्या शो करना है, देखो अब हमें सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्यों, क्योंकि इन्होंने हमें क्या कहा है, हमें शो ही करना है, ये नहीं करना कि हो सकता है या नहीं हो सकता, ये वाले कोई क्वेश्चन ही नहीं है कि फाई इसका है या नहीं है, है ही। जब इन्होंने कह दिया कि शो करो सिर्फ, तो हमें सोचने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हम बी की जगह हमने क्या रख दिया, देखो फाई रख दिया, हमें चेक नहीं करना है, हमें शो करना है। तो हमने बी की जगह क्या पुट कर दिया, देखो फाई पुट कर दिया। अब जहाँ जहाँ आपका बी है ना क्वेश्चन में, वहाँ वहाँ फाई पुट कर दो, तो A minus phi union phi minus में ए। ठीक है, अब हमने ये पुट कर दिया, जहाँ जहाँ बी था वहाँ ये कर रख दिया। अब देखो ए फाई का मतलब क्या होता है, इसके अंदर से हमें कोई भी एलिमेंट, फाई मतलब क्या, नो एम्प्टी सेट, यानी जिसके अंदर एलिमेंट ही नहीं है। तो अगर हम ए सेट में से कोई भी एलिमेंट नहीं है, यानी फाई को अगर हम माइनस करते हैं तो क्या रह जाएगा, वो सेट ए ही रह जाएगा। ठीक है, फिर यूनियन, अब ये ने कहा कि जब फाई मतलब जिसके अंदर कोई सेट ही ना हो, उसमें से ए माइनस करोगे तो क्या नॉन ये एम्प्टी सेट में से ए क्या माइनस करते हैं, तो ये हमारा क्या रह जाएगा, फाई रह जाएगा यहाँ पे। तो ए माइनस फाई तो ए हो गया और फाई माइनस ए क्या हो गया, फाई। अब हम इन दोनों का अगर यूनियन लेंगे तो बड़ा सेट आएगा, यानी ए यूनियन फाई कितना आ गया, ए आ गया। देखो हमने अगर फाई लिया तो ए के इक्वल आ गया, तो हमें आइडेंटिटी एलिमेंट का क्या डेफिनेशन होती है कि ए स्टार ई करो या ई स्टार ए करो तो हमारा क्या आना चाहिए, अपना जो हमारा सेट है वो इटसेल्फ आना चाहिए, ठीक है। तो हमने ये करा ए स्टार फाइव किया तो हमारा क्या आ गया, ए ही आ गया। अच्छा अब इसका हम कम्यूटेटिव भी करते हैं, फाइव स्टार ए भी करके देख लेते हैं। अब की बार हमने क्या कहा कि जो जो ए था जहाँ पर वहाँ तो फाइव पुट कर दिया और जहाँ पर बी था वहाँ पर हमने क्या पुट कर दिया, ए। तो फाइव माइनस में ए यूनियन बी की जगह ए माइनस में फाइव, ये पुट कर दिया हमने। अब फिर वही बात ऊपर वाली, फाइव में से ए माइनस करेंगे तो क्या आएगा, फाइव आएगा। यूनियन ए में से फाइव माइनस करेंगे तो क्या आएगा, ए आएगा। तो फाइव स्टार ए भी हमारा क्या हो गया, ए ही आ गया। देखो तो इसका मतलब वन और टू से क्या हो गया हमारा, ए स्टार फाइव या फाइव स्टार ए हमारा किसके इक्वल आ गया, इटसेल्फ के इक्वल आ गया हमारा, ए के इक्वल आ गया। तो इसका मतलब क्या हो गया हमारा, हमने ये शो कर दिया कि फाइव जो है आइडेंटिटी एलिमेंट है। हमने क्या शो कर दिया, फाइव इज आइडेंटिटी एलिमेंट. अब हमें क्या शो करना है कि जो हर एलिमेंट है, all the elements of A जो है वो इन्वर्टेबल है with A is equal to A inverse. तो हमने जो हमें क्वेश्चन दिया हुआ है उसमें बी की जगह क्या पुट कर दिया बच्चों, ए पुट कर दिया। तभी तो ये हमारा, अगर हम ए का ए के साथ करेंगे तो हमारे को क्या मिलना चाहिए, आइडेंटिटी मिलनी चाहिए। जब भी तो ए ए का इन्वर्स हो जाएगा, आइडेंटिटी मिलनी चाहिए। और आइडेंटिटी क्या है मेरी, फाइव, यानी कि ए स्टार ए मुझे क्या मिलना चाहिए, फाइव। तो जहाँ जहाँ पर भी यहाँ पर हमारा बी है ना, वहाँ पर मैंने क्या पुट कर दिया, ए। खुद का खुद के साथ हमने बाइनरी लगाएंगे अब हम, तो हमने लगाई देखो ए की ए के साथ बाइनरी, ठीक है, ए की ए के साथ बाइनरी लगाएंगे तो जहाँ जहाँ बी है वहाँ ए पुट कर दिया, A minus A union A minus A. तो ए स्टार ए कितना आ गया मेरा, ये ए माइनस ए कितना हो गया, फाइव, फिर यूनियन ए माइनस ए कितना हो गया, फाइव, फाइव यूनियन फाइव क्या हो गया, ए, फाइव आ गया हमारा। तो ये देखो ए स्टार ए करा हमने कितना आ गया, फाइव, तो ए इज इक्वल टू क्या हो गया, ए का इनवर्स, यानी कि हर एलिमेंट जो है वो इन्वर्टेबल है with A is equal to A inverse, जो हमें प्रूफ करना था। हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। हमारा फोर्टीन क्वेश्चन है, define a binary operation star on the set. हमें एक सेट दे रखा है जीरो से लेकर फाइव तक का, और इसके अंदर बाइनरी क्या दे रखी है, देखो ए प्लस बी है, अगर ए प्लस बी की वैल्यू सिक्स से छोटी है, अगर दोनों को ऐड करके छः सिक्स से छोटा आता है तो ये हमें क्या दे गया, ए प्लस बी देगा। अगर दोनों को ऐड करके सिक्स से बड़ा आता है, ये सिक्स के इक्वल आता है, तो ये हमें बाइनरी क्या वैल्यू देगा, A plus B minus six. ठीक है, ये हमें दे रखा है क्वेश्चन में। अब हमें फिर से शो करना है, शो करना होता है तो फिर कंफ्यूजन की बात नहीं होती, हमें शो करना है कि zero is the identity for this operation, यानी इस ऑपरेशन के लिए हमारी क्या आइडेंटिटी है, ज़ीरो आइडेंटिटी है। और ईच एलिमेंट, और हर एलिमेंट जो ज़ीरो नहीं है, हर एलिमेंट जो ज़ीरो नहीं है सेट का इज इन्वर्टेबल, और इन्वर्टेबल होगा किसके लिए, सिक्स माइनस ए के लिए। ठीक है, हर एलिमेंट जो ज़ीरो नहीं है क्या होगा हमारा, इन्वर्टेबल होगा किसके लिए, सिक्स माइनस ए के लिए, being the inverse of A.
अब देखो आइडेंटिटी एलिमेंट हमें प्रूव करना है, ज़ीरो आइडेंटिटी एलिमेंट है तो हमारा क्या आएगा, सबसे पहले आइडेंटिटी एलिमेंट प्रूव करने के लिए हमारा क्या होता है, ए स्टार ई निकालो या ई स्टार ए निकालो, किसके इक्वल आना चाहिए, ए के इक्वल आना चाहिए। और इनवर्स के लिए क्या होता है, ए स्टार ए इनवर्स करो या ए इनवर्स ओ करो, ए, ए इनवर्स स्टार ए करोगे तो हमारा क्या आना चाहिए, आइडेंटिटी एलिमेंट आना चाहिए। ठीक है, ये दोनों हमारी डेफिनेशन होती हैं। अब यहाँ पे देखो सेट हमें क्या दे रखा है, आपने दोबारा लिखे सेट हमें ज़ीरो से फाइव तक दे रखा है, ये हमें डेफिनेशन दे रखी है। अब आइडेंटिटी ज़ीरो के लिए करेंगे क्योंकि हमें क्या दे रखा है, आइडेंटिटी हमें क्या प्रूफ करनी है, ज़ीरो, तो ए स्टार ज़ीरो लगा दो। तो ए स्टार ज़ीरो यानी कि ए प्लस बी आएगा हमारा, कोई भी एलिमेंट अगर हम लेंगे फाइव से छोटे ही हैं, ए हमारा सारे क्या है फाइव से छोटे हैं, तो हमारा कौन सा लगेगा बाइनरी, ए प्लस बी लगेगा। ठीक है, ए प्लस बी में हमें कौन सा लगेगा, क्योंकि हम जब ज़ीरो ऐड करेंगे फाइव प्लस ज़ीरो भी ऐड करेंगे तो वो भी क्या आएगा हमारा सिक्स से छोटा आएगा। तो ऊपर वाला लगा ए स्टार ज़ीरो लगाया हमने तो ए प्लस ज़ीरो आ गया, यानी ए के इक्वल आ गया। या फिर हमने zero plus zero star A करा तो ज़ीरो प्लस ए, ये भी हमारा किसके इक्वल आ गया, ए के इक्वल आ गया। तो हमारा इसका मतलब क्या हो गया, zero star A is equal to A star zero, A के इक्वल आ रहा है तो हमारा क्या हो गया, ज़ीरो हमारा आइडेंटिटी एलिमेंट हो गया। ज़ीरो हमारा क्या हो गया, आइडेंटिटी एलिमेंट हो गया। अब हमें क्या प्रूव करना है कि हर फंक्शन के लिए, हर एलिमेंट के लिए इस सेट में जो कि ज़ीरो नहीं है, सिक्स माइनस ए क्या है, इनवर्स ऑफ है। तो अगर हमें क्या लगाना है, देखो ए स्टार बी बाइनरी के लिए हमें ये इनवर्स के लिए सिक्स माइनस ए लगाना है। देखो हम जब इसके अंदर कुछ सिक्स माइनस ए कुछ भी ऐड करते हैं तो ये वैल्यू हमारी सिक्स से बड़ी आ जाएगी, तो हमें कौन सा लगाना है, देखो ज़ीरो के अलावा हम कौन सा लगा सकते हैं, बाइनरी हमें लगानी है तो A plus B minus six वाली लगाएंगे, क्योंकि इसी में ही लगा सकते हैं जब हम सिक्स प्लस कुछ करेंगे सिक्स से इक्वल के लिए भी। ठीक है, हमें क्या दे रखा है, सिक्स के इक्वल भी ये आ जाएगा, अगर ए से ए कट भी जाता है हमारा तो अभी हमारा सिक्स के इक्वल आएगा। तो इसके लिए कौन सी बाइनरी है हमारी, क्या दे रखी है, ए प्लस बी माइनस में सिक्स दे रखी है, तो हमें ये वाली लगानी है, तो A star six minus A. ठीक है, ए स्टार अब हमें ये कहा है कि हर एलिमेंट जो ज़ीरो नहीं है उसके लिए सिक्स माइनस ए क्या है, इनवर्स है। तो A star six minus A लगा दिया मैंने, कोई भी एलिमेंट ले लिया ए। अब देखो यहाँ पे लगाएंगे ये वाली, तो ए प्लस बी की जगह हमने क्या रख दिया, सिक्स माइनस ए, और माइनस में क्या है इसके सिक्स, सिक्स से सिक्स कट गया, माइनस ए से प्लस ए कट गया, कितना आ गया, ज़ीरो आ गया। ठीक है, ये तो A star six minus A लगा दिया। अब six minus A star A लगाएंगे तो फिर से रख दो, ए की जगह क्या रख दिया, सिक्स माइनस ए, प्लस बी की जगह ए रख दिया माइनस में सिक्स, तो ये हमारा माइनस सिक्स से फिर कट गया, ए से ए कट गया, तो क्या आ गया ज़ीरो। तो यानी कि हर एलिमेंट जो ज़ीरो नहीं है उसके लिए जो सिक्स माइनस ए क्या है, इनवर्स है। तो A star six minus A is equal to six minus A star A is equal to क्या आ गया हमारा, ज़ीरो आ गया, यानी आइडेंटिटी एलिमेंट, ये आइडेंटिटी एलिमेंट आ गया हमारा। तो हैंस सिक्स माइनस ए क्या हो गई हमारी, आइडेंटिटी हो गई। हमारा फिफ्टीन क्वेश्चन है, देखो इसके अंदर हमें दो सेट दे रखे हैं, ए दे रखा है हमारे minus one zero one two दे रखा है और बी कितना दे रखा है हमें minus four minus two zero two दे रखा है। अब इसके अंदर क्या देखा है, F G, F G such that A से बी तक दे रखा है, बी फंक्शंस डिफाइंड बाय, कैसे फंक्शन डिफाइंड है, एफ एक्स को तो क्या दे रखा है, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स दे रखा है, जहाँ एक्स कहाँ से बिलोंग करता है, ए से बिलोंग करता है। और जी एक्स कितना दे रखा है हमें, two modulus of x minus one by two minus में वन, और ये एक्स कहाँ से बिलोंग कर रहा है, इसमें भी ए से। अब हमें क्वेश्चन में प्रूफ क्या करना है, देखो x belongs to A are F and G and F and G equal justify your answer. तो इसके अंदर हमें एफ एंड जी क्या होंगे, इक्वल होंगे for every x belongs to A में, ठीक है। तो अब हमने देखो ये लिख दिया ए के लिए, जहाँ पर भी इसका क्वेश्चन का मीन्स ये है, जहाँ पर भी एक्स जो है हमारा ए से बिलोंग करेगा, जहाँ पर भी एक्स ए सेट से बिलोंग करेगा, ए का मतलब हमारा माइनस वन या ज़ीरो या वन टू, इनमें से जहाँ पर भी एक्स ए से बिलोंग करेगा वहाँ पर एफ और जी की वैल्यू क्या है, इक्वल है। ये हमें जस्टिफाई करना है। जहाँ पर भी एक्स जो है ए से बिलोंग करेगा वहाँ पर एफ एंड जी की वैल्यू इक्वल है। तो हमने ए सेट लिख लिया minus one zero one two और बी सेट लिख लिया minus four minus two zero two. देखो इसके अंदर दो नंबर जीरो और टू तो इक्वल ही हैं। अब यहाँ एफ एक्स कितना दे रखा है हमें, एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स दे रखा है और जी एक्स कितना दे रखा है, two modulus of x minus one by two minus का वन दे रखा है। तो हम ए जो है एक्स जो है कहाँ से उठाएंगे, ए से उठाएंगे, क्योंकि वहीं हमें प्रूव करना है। तो सबसे पहले मैंने एक्स के जगह क्या रखा, देखो माइनस का वन रखा। बहुत ईजी क्वेश्चन है। हमने एक्स की जगह माइनस का वन पुट किया, देखो यहाँ पर रखा माइनस वन का स्क्वायर माइनस और फिर एक्स की जगह माइनस वन, तो ये माइनस वन का स्क्वायर वन हो गया, माइनस माइनस प्लस यानी प्लस का वन, तो कितना आ गया, टू आ गया। अच्छा अब जी में रख के देखते हैं, तो जी माइनस वन एक्स की जगह is equal to two x की जगह माइनस का one, minus one by two minus का वन, तो यहाँ पे टू, ये क्या हो गया हमारा माइनस का थ्री बाई टू हो गया। लेकिन यहाँ पर मॉडुलस है तो माइनस मॉडुलस की वजह से माइनस का क्या हो जाएगा प्लस, यानी two multiply three by two minus का वन, तो टू से टू कैंसिल आउट हो गया, थ्री माइनस वन कितना आ गया टू। देखो एक्स को जब हमने माइनस वन रखा तो एफ माइनस वन कितना आ गया, टू आ गया, और जी माइनस वन भी कितना आ गया, टू, इक्वल हो गया।
तो सारे में वैल्यूज पुट करके देख लेते हैं हम। देखो जीरो पुट करा हमने माइनस ए में, और क्या है, माइनस वन के बाद ज़ीरो है, फिर वन है, फिर टू है। तो पहले मैंने ज़ीरो रखा, तो एक्स का स्क्वायर यानी ज़ीरो का स्क्वायर माइनस ज़ीरो, तो ये कितना आ गया, ज़ीरो आ गया। यहाँ पे रखो जी पर, तो टू, यहाँ पे एक्स की जगह zero minus one by two minus one, तो ये zero minus one by two minus का वन बाई टू, और ये मॉडुलस की वजह से पॉजिटिव हो जाएगा, तो two into one by two minus one, two से टू कट गया तो वन माइनस वन कितना आ गया, ज़ीरो आ गया। अब हमने वन पुट किया, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स है तो वन का स्क्वायर माइनस वन यानी वन माइनस वन यानी ज़ीरो। यहाँ पे रख दो जी वन, तो ये कितना आ जाएगा, two one minus one by two minus one, तो ये हाफ ही आ जाएगा। तो two into half minus one यानी कि टू से टू कट गया, यानी वन माइनस वन कितना आ गया, ज़ीरो आ गया। अब हमने टू पुट किया, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फोर, टू का स्क्वायर यानी फोर माइनस टू यानी कि टू आ जाएगा, और जी टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, two, two minus one by two यानी कि two into three by two minus one यानी कि टू आ गया। तो यानी कि x belongs to ए, जितने भी हमारे x जो है ए में से बिलोंग कर ले करते थे उसमें f और g की वैल्यू क्या आ जाएगी, हमारी इक्वल आ जाएगी। क्वेश्चन कंप्लीट होता है हमारा। अब हमारा सिक्सटीन क्वेश्चन है, देखो इसके अंदर क्या दिया हुआ है हमें, a is equal to one two three दे रखा है, एक सेट दे रखा है। द नंबर ऑफ रिलेशन हमसे ऐसा पूछा है जिस कंटेन करता है जो वन और टू भी आना चाहिए और वन और थ्री भी आना चाहिए, ठीक है। उस रिलेशन में वन टू और वन थ्री आना चाहिए, विच आर रिफ्लेक्सिव भी हो, सिमेट्रिक भी हो, बट नॉट ट्रांजिटिव। मतलब कि ऐसा रिलेशन बताना है हमें जो रिफ्लेक्सिव भी होना चाहिए, सिमेट्रिक भी होना चाहिए, बट नॉट ट्रांजिटिव। और सेट हमें क्या दे रखा है, वन टू थ्री दे रखा है। देखो तो अगर हमें रिफ्लेक्सिव बनाना है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग रिफ्लेक्सिव बनाना है, तो हमें क्या क्या एलिमेंट चाहिए, देखो वन का वन के साथ, टू का टू के साथ, थ्री का थ्री के साथ, ये तो हमें चाहिए चाहिए क्योंकि हमें क्या बनाना है, रिफ्लेक्सिव बनाना है। उसके बाद हमें क्या बनाना है, सिमेट्रिक भी बनाना है। अब ये दोनों एलिमेंट जो है इसके अंदर हमेशा कंटेन होने चाहिए, यानी कि वन टू और वन थ्री तो हमने कंटेन कर दिया। अब सिमेट्रिक के लिए मुझे क्या कंडीशन चाहिए, अगर ए बी बिलोंग करते हैं आर में से तो बी ए भी बिलोंग करना चाहिए आर में, तभी तो ये हमारा सिमेट्रिक होता है। तो अगर वन टू और वन थ्री को हमें इस रिलेशन में कंटेन करना है तो हमें टू सिमेट्रिक बनाने के लिए तो टू वन और थ्री वन को भी इसके अंदर कंटेन करना पड़ेगा। अब आप कहोगे कि मैम वन टू और वन थ्री तो कर लिया, अगर हम इसमें टू थ्री भी कंटेन कर लें, टू थ्री कर लेंगे तो फिर हमें सिमेट्रिक बनाने के लिए क्या चाहिएगा, थ्री टू चाहिएगा, लेकिन फिर ये हमारी ट्रांजिटिव की कंडीशन भी फुलफिल करने लग जाएगा। अभी अगर हमने ये रिलेशन बनाया तो देखो हमारी जो ट्रांजिटिव की कंडीशन है वो फुलफिल नहीं होती है। क्यों, देखो यहाँ पर क्या है, टू का वन के साथ है, फिर वन का थ्री के साथ है, फिर टू का थ्री के साथ होना चाहिए, लेकिन इस सेट के अंदर तो नहीं है। तो ये कंडीशन मैंने आपको बता रखी है। ट्रांजिटिव के लिए कंडीशन क्या होती है कि अगर ए का बी के साथ रिलेशन है, बी का सी के साथ रिलेशन है, तो क्या है हमारा ए का सी के साथ भी होना चाहिए। ये ट्रांजिटिव की हमारी कंडीशन है।
तो अगर हमने यहाँ पर टू थ्री या थ्री टू ऐड कर दिया तो हमारी क्या कंडीशन है, ये वाली कंडीशन फुलफिल नहीं हो पाएगी, ये ट्रांजिटिव हो जाएगा। तो इस वजह से ये हमारा क्या हो जाएगा, ये केवल एक ही केस पॉसिबल है इसके अंदर, जो कि हमारी ये जो गिवन कंडीशन है उसको फुलफिल करता है कि रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, बट ट्रांजिटिव नहीं है, क्योंकि देखो टू वन और वन थ्री तो इसके अंदर बिलोंग करते हैं, बट टू थ्री जो है इसके अंदर बिलोंग नहीं करता है, तो इस वजह से ये ट्रांजिटिव नहीं है हमारा। तो इसके लिए इसमें क्या पॉसिबल है, सिर्फ वन ही केस पॉसिबल है इस टाइप के रिलेशन के लिए हमारा। नेक्स्ट है आपका सेवनटीन क्वेश्चन है, देखो इसके अंदर आपका क्या दे रखा है, ए फिर से वही सेट वन टू थ्री दे रखा है, तो number of equivalence relation containing one two, तो हमें इस सेट से हमें ऐसे रिलेशन बनाए हैं जो कि वन टू को तो कंटेन करे और साथ ही कैसा हो हमारा इक्विवेलेंस, यानी कि हमारा वो रिफ्लेक्सिव भी होना चाहिए, सिमेट्रिक भी होना चाहिए और ट्रांजिटिव भी, तीनों होने चाहिए, तब हमारा ये इक्विवेलेंस रिलेशन बनता है। तो हमारा देखो सबसे पहले रिफ्लेक्सिव के लिए तो हमें वन वन चाहिए, टू टू थ्री थ्री, ये तो हमें चाहिए चाहिए। इसके बाद इन्होंने कहा है कि हमारा वन टू और टू वन, क्योंकि हमें सिमेट्रिक बनाने के लिए क्या चाहिए, अगर वन टू कंटेन कराना है इसके अंदर तो हमें सिमेट्रिक के लिए टू वन भी चाहिए। अब देखो यहाँ पर ये जो है रिलेशन हमारा, ये इतना होने के बाद ये कंप्लीट इक्विवेलेंस रिलेशन बनता है। क्यों, देखो यहाँ पर हमारा रिफ्लेक्सिव हो गया, ये हमारा वन टू टू वन क्या हो गया, सिमेट्रिक हो गया। अब ट्रांजिटिव के लिए देख लो, वन का टू के साथ, टू का वन के साथ, फिर वन का वन के साथ होना चाहिए, वो भी यहाँ पर है। तो ये छोटा सा छोटा सेट है जो हमारा तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई करता है, तो ये हमारा क्या है, इक्विवेलेंस रिलेशन। इसके अलावा भी क्या हम बना सकते हैं, तो हमारे को जब हमें पूरा सेट कंप्लीट बनाना होता है, यानी कि कार्टेशियन प्रोडक्ट वन का ए का ए के साथ करते हैं, तो देखो ये एलिमेंट मेरे छूट जाते हैं, क्योंकि ये तो मेरा क्या है, स्मॉल है, कम से कम एलिमेंट में मैंने इक्विवेलेंस रिलेशन बनाया है। अगर ये वाले एलिमेंट भी मैं इसके अंदर ऐड कर देती हूँ तो तब भी ये क्या बन जाता है, मेरा इक्विवेलेंस रिलेशन बन जाता है। तो इन्होंने क्वेश्चन में ये पूछा था कि कितने रिलेशन बना सकते हैं, तो एक तो ये रिलेशन बना लिया हमने, कम से कम एलिमेंट यूज करते हैं, और दूसरे में क्या है, हमने ये सारे एलिमेंट लगा दिए जो हमारे ए मल्टीप्लाई ए में आते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट में, यानी कि यहाँ तो ये रिफ्लेक्सिव हो गया, यहाँ तक ये हमारा ये वन टू टू वन लगाना, हमें वन टू कंटेन करना ही है, तो ये ट्रांजिटिव, ये टू वन ऐड करते सिमेट्रिक हो गया। ऐसे हमने जो ये टू थ्री छोड़े थे इस वाले में टू थ्री, फिर इसके साथ सिमेट्रिक के लिए क्या चाहिए मुझे, थ्री टू भी चाहिए, तो वो भी कर दिया। फिर वन थ्री ऐड किया तो इसका भी सिमेट्रिक हमें थ्री वन चाहिए। तो हमें इसके अंदर कोई भी एलिमेंट देखेंगे तो ये हमारा ट्रांजिटिव की कंडीशन भी फुलफिल करता है। देखो यहाँ पे टू का थ्री के साथ, थ्री का टू के साथ, तो टू का टू के साथ है ही हमारे पास। अब वन का थ्री के साथ, थ्री का वन के साथ, तो वन का वन है ही हमारे साथ। तो इसीलिए हमारे नंबर ऑफ रिलेशन कितने बन गए, देखो टू बन गए हमारे नंबर ऑफ रिलेशन जो कि इक्विवेलेंस रिलेशन को सेटिस्फाई करते हैं। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, बी, यानी कि टू आंसर आ जाएगा, टू केस इज पॉसिबल.
अब हमारा एटीन क्वेश्चन है, देखो इसके अंदर हमें फ़ंक्शन दे रखा है रियल नंबर से रियल नंबर पर और एक ये सिग्नम फ़ंक्शन दे रखा है। हमें सिग्नम फ़ंक्शन की क्या डेफिनेशन होती है, देखो सिग्नम फ़ंक्शन हमें देता है, अगर x की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है तो ये वन देता है हमें, अगर x की वैल्यू ज़ीरो होती है तो ये ज़ीरो देता है और x की वैल्यू अगर लेस देन ज़ीरो है तो ये हमें कैसी वैल्यू देता है, माइनस का वन देता है। इसका जो ग्राफ है देखो ये वाला होता है, ज़ीरो पे तो ये ज़ीरो वैल्यू दे रहा है, देखो ये कंटेन नहीं कर रहा है, ज़ीरो पे ज़ीरो वैल्यू देगा और x ग्रेटर देन ज़ीरो पर ही क्या वैल्यू देता है, वन देता है। सारे में यहाँ पर यहाँ पर सब जगह कहाँ देगा, वन। ये इसका मतलब ये है कि यहाँ पर ये वैल्यू इसमें इंक्लूड नहीं है, ठीक है। ये ज़ीरो खाली है तो इसका मतलब ये इंक्लूड नहीं है। ऐसी माइनस लेस देन ज़ीरो पर ये क्या देता है हमारा, माइनस वन देता है, तो ये भी इसके अंदर इंक्लूड नहीं है। तो ये इसका ग्राफ है। और एक तो हमें एफ एफ एक्स फ़ंक्शन दिया है, ये जो है सिग्नम फ़ंक्शन, और एक क्या दिया है हमें जी फ़ंक्शन दिया है, वो भी रियल नंबर से रियल नंबर पे दिया है, लेकिन हमें क्या दिया है ग्रेटेस्ट इंटीजर फ़ंक्शन, यानी कि जी एक्स की वैल्यू क्या है हमारी, ग्रेटेस्ट इंटीजर है। और ये जो ग्रेटेस्ट इंटीजर होता है ये लेस देन और इक्वल टू एक्स होता है। अब हमें ये शो करना है कि जो फॉग और गॉफ हैं ये कॉन्साइड करते हैं, क्या क्या करते हैं, कॉन्साइड करते हैं कहाँ पे, ज़ीरो वन पर। क्या कॉन्साइड करते हैं, ये हमें शो करना है, करते हैं या नहीं करते हैं, ठीक है। तो हमने क्या लिया, देखो सबसे पहले x कहाँ से कहाँ लेना है, हमें ज़ीरो से वन पर लेना है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन x कहाँ से लेना है, ज़ीरो से वन पर लेना है, जहाँ ज़ीरो तो ओपन इंटरवल में है और वन कहाँ है, क्लोज इंटरवल में। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फ़ंक्शन हमें क्या देगा, देखो ज़ीरो से वन के बीच में, वन को इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, ज़ीरो से वन के बीच में, यानी कि ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन पर भी समथिंग पे, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर हमें क्या वैल्यू देगा, ज़ीरो वैल्यू। पता है ग्रेटेस्ट इंटीजर आपको 2.3 पर ये क्या वैल्यू देगा, 2 देगा, 0.1 पे ये क्या वैल्यू देगा, 0 देगा, 0.9 पे भी 0, 0.99 पे भी 0। तो यहाँ पे 0 से 1 के बीच में हमें कोई भी वैल्यू रखेंगे तो ये कितनी वैल्यू देगा, हमें 0 देगा। और अगर हमने 1 रख दी, ग्रेटेस्ट इंटीजर में अगर हमने 1 रख दी तो ये क्या वैल्यू देगा, हमें 1 वैल्यू देगा। अब निकालते हैं हम जो हमें क्वेश्चन में निकालना है, देखो पहले फॉग निकालते हैं, तो फॉग में यानी कि एफ ऑफ जी एक्स कर दिया। अब जी एक्स क्या है मेरा, ग्रेटेस्ट इंटीजर, यानी कि एक्स दे। अब देखो अगर मैं यहाँ पे ज़ीरो से दोनों में निकालूंगी, ज़ीरो से वन के बीच में अगर मैंने कोई भी वैल्यू रखी, वन को इंक्लूड नहीं कर रहे हैं, ज़ीरो से वन के बीच में अगर मैंने कोई भी वैल्यू रखते हैं तो ये ग्रेटेस्ट इंटीजर मुझे कैसी वैल्यू देगा, ज़ीरो वैल्यू देगा। और एफ ज़ीरो कितना है मेरा, एफ ज़ीरो जो है कितना है मेरा, ज़ीरो है। तो फॉग की वैल्यू ज़ीरो पर क्या हो गई हमारी, ज़ीरो से वन के बीच में ज़ीरो आ गई।
और अगर हम यहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर में x की जगह क्या वन पुट करते हैं तो f1 कितनी वैल्यू देगा हमें, ग्रेटेस्ट इंटीजर में वन ही निकलेगा, और f1 हमें कितनी वैल्यू देगा, यहाँ पर वन वैल्यू देगा। तो यहाँ पर ये आ गया हमारे दो केसेस में। अब हम गॉफ निकालते हैं, देखो गॉफ में क्या हो जाएगा, जी ऑफ एफ एक्स कर दिया। अब एफ एक्स में अब x is greater than zero पे लेंगे, क्योंकि जीरो हमें क्या करना है, देखो क्वेश्चन में कहाँ से कहाँ तक लेना है, जीरो से वन के बीच में, जीरो को इंक्लूड नहीं करना है, जीरो से वन के बीच में लेना है। अब हमें जीरो तो इंक्लूड करना ही नहीं है इसके अंदर, जीरो से बड़े वाले करने हैं, तो जीरो से वन के बीच में ये हमेशा क्या वैल्यू देगा, वन वैल्यू देगा। तो इसीलिए मैंने एफ एक्स की वैल्यू क्या रख दी, वन, क्योंकि जीरो तो हमें लेना ही नहीं है, जीरो इसके अंदर इंक्लूड नहीं है, जीरो पे ओपन इंटरवल है, जीरो से वन तक के बीच में लेना है, तो जीरो से बड़े के लिए हमें ये फंक्शन कैसी वैल्यू दे रहा है, for, for every x is greater than zero के लिए वन वैल्यू दे रहा है, और जी वन क्या आ जाएगा हमारा, वन आ जाएगा। तो देखो फॉग तो हमारा जीरो से वन के बीच में जीरो वैल्यू भी दे रहा है और वन भी दे रहा है, लेकिन जो गॉफ है ये हमेशा क्या वैल्यू देगा, हमें वन वैल्यू देगा। तो इसीलिए x belongs to zero one पर ये जो दोनों वैल्यू है ये कॉन्साइड नहीं करते, नॉट कॉन्साइड आ जाएगा इसका आंसर हमारा। नाइनटीन क्वेश्चन है हमारा, देखो नंबर ऑफ बाइनरी ऑपरेशन पूछे गए हमारा कहाँ से, सेट ए बी में। तो हमारे नंबर ऑफ बाइनरी ऑपरेशन का फॉर्मूला होता है एन की पावर एन स्क्वायर, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है हमारा, एन की पावर एन स्क्वायर होता है। तो एन कितने एलिमेंट हैं इसके अंदर, हमारे टू एलिमेंट है, तो एन की जगह टू पुट कर, पुट कर देंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू की पावर टू का स्क्वायर, ठीक है। एन की जगह हमने टू रख दिया तो टू, टू की पावर स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि टू की पावर फोर, यानी कि इज इक्वल टू में कितना आ गया, सिक्सटीन आ गया हमारा आंसर। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो गया, नाइनटीन क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो गया।